नमस्कार साथियों, Jodhana classes के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। साथियों, इस क्लासेस के ऊपर मैं महेंद्र बिश्नोई इंग्लिश इंग्लिश के बारे में कुछ टॉपिक जो है उसको लेकर के आपके साथ डिस्कशन करने के लिए उपस्थित हूँ। तो और विशेष रूप से ये CTET और अन्य जितने भी एग्ज़ाम है उसके अंदर Figure of Speech के जो टॉपिक्स है, लाइटरी डिवाइसेस जो है उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो सर्वप्रथम मैं मेरा खुद का जो स्कोर रहा CTET के अंदर thirty out of thirty marks जो इंग्लिश लैंग्वेज और पेडागोजी में रहा है, तो उसको लेकर के आपके बीच में उपस्थित हूँ। और मेरा जो एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आपकी कुछ हेल्प करने का जो प्रयास जो है, मेरा इनिशिएटिव जो है, कोशिश जो है वो आपके समक्ष उपस्थित है। तो लेट्स स्टार्ट द जर्नी। तो आज की इस क्लास के अंतर्गत अपन पढ़ेंगे इंग्लिश पेडागोजी। इंग्लिश पेडागोजी की क्लास नंबर जो एक है उसको हमने बहुत ही सिंपल वे के अंदर बहुत ही अच्छी फॉर्मेटिंग करके इसको आपके समक्ष बहुत ही एग्जाम ओरिएंटेड ऑथेंटिक जो कंटेंट है आप तक पहुंचाने की पूर्ण रूप से कोशिश जो है मेरे द्वारा की जा रही है। और इंग्लिश पेडागोजी की इसी क्लास के अंतर्गत हम आगे कंटिन्यू जिन चीज़ों को कर रहे हैं तो उनमें हमारे पास में है सर्वप्रथम कि आ, हमारी क्लास है Figure of Speech से रिलेटेड, और उसके अंदर Figure of Speech में अपन पहला जो ले रहे हैं वो है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन की क्या डेफिनेशन है, इसको बोलते हैं कि रिपीटेशन। इसमें रिपीट होता है सेम कॉन्सोनेंट साउंड, इसमें कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होता है कहाँ पर, बिगिनिंग के अंदर, शुरुआत के अंदर, बिगिनिंग ऑफ टू और मोर वर्ड्स, दो या दो से ज़्यादा जो वर्ड्स जो है शब्दों के बीच में इनकी रिपीटेशन को ये दोहराने का, बताने का काम करता है। अगला इसका काम है इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड, दूसरा इसका नाम हम यदि बात करें तो इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड, इसको कहते हैं हम हेड राइम या इनिशियल राइम। इसको हेड राइम और इनिशियल राइम के नाम से भी जाना जाता है। थर्ड इसकी डेफिनेशन के बारे में it is also used for auditory effect. Audit या ऑडियो का जो एक इफेक्ट जो है उसको एक अट्रैक्टिव, इंचेंटिंग और एल्यूरिंग बनाने का जो एक वर्क फंक्शन जो है वो एलिट्रेशन करता है। नेक्स्ट वन है it is also use to create sound. ये साउंड को क्रिएट करने के अंदर भी बेनिफिशियल माना जाता है। एलिट्रेशन मीन uh, स्पष्ट रूप से अपन कह सकते हैं कि कॉन्सोनेंट साउंड को डिनोट करने का काम करेगा। अब चलते हैं आगे इसके बारे में और क्या कहा गया है और इसको एलिट्रेशन को कहाँ कहाँ काम में लेते हैं उसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चाएँ करेंगे। तो एलिट्रेशन को हम काम में लेते हैं एक तो मार्केटिंग टैगलाइन के अंदर, कॉमर्शियल राइटिंग के अंदर और ब्रांड नेम जो है उनके अंतर्गत इसको काम में लिया जाता है। इसमें ये बातें थी एलिट्रेशन की। इस इसके अंदर जो साउंड रिपीट होती है वो कॉन्सोनेंट साउंड होनी चाहिए। साउंड को डिनोट करने, आइडेंटिफाई करने के लिए एलिट्रेशन का यूज़ किया जाता है। और इसको हेड राइम और इनिशियल राइम भी कहते हैं। और इसके अंतर्गत हमने ये भी पढ़ा था कि टैगलाइन और मार्केटिंग टैगलाइन है, कॉमर्शियल राइटिंग जो है या किसी ब्रांड को प्रमोट करना, ब्रांड का जो नेम है उसको शो करने के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। अब इसके हम कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में चर्चा करते हैं। तो सबसे सर्वप्रथम at first first of all जो एग्जाम्पल है वो है seven sisters. Seven sisters slept soundly on the sand. यहाँ से साउंड की जो है बार बार रिपीटेशन हो रही है, इसी वजह से इसमें एलिट्रेशन है।
Next one is go and gather the garden leaves on the grass. Go gather garden और ग्रास, इसमें गे साउंड जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है और जो और ये कॉन्सोनेंट साउंड है, जी जो है कॉन्सोनेंट साउंड है, इसी वजह से इसमें एलिट्रेशन है। नेक्स्ट वन एग्जाम्पल है Peter Pipes picked a pack of piked papers. जो इसमें पी साउंड जो है उसको बार बार प्रोनाउंस किया जा रहा है, उसको बार बार स्पेल किया जा रहा है। यही कुछ वजह है कि इसके अंदर भी आप एलिट्रेशन को फाइंड आउट करोगे। नेक्स्ट वन आपके सामने है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, वो ये है कि fin fell for Phoebe. Fin फ फ फ और पी एच भी फ की साउंड दे रहा है, एफ की साउंड आ रही है, तो इसी वजह से इसमें भी एलिट्रेशन है। नेक्स्ट वन एग्जाम्पल है आपका कि the fair bridge, fair bridge, bridge और ब्लू ये दोनों वर्ड आपके सामने हैं। ब्रिज ब्लू जो है ये आपका कॉन्सोनेंट साउंड को डिनोट कर रहा है। फॉर्म फ्लू जो है ये भी कॉन्सोनेंट साउंड को डिनोट कर रहा है। इसी प्रकार से और हमारे पास में जो है वो ये है कि इसके अंतर्गत फॉर्म फ्लू हो गया, फ्रो फॉलोड फ्री, ये भी आपका एफ साउंड को डिनोट कर रहा है। नेक्स्ट वन इसका एग्जाम्पल जो है वो है टू सिट, सिट स की साउंड आ रही है, sit solemn silence, to sit बैठ जाना, सोलम होता है गंभीर साइलेंस के अंदर। फिर आगे आपको वापस मिलेगा इसी सेंटेंस के अंदर डल डार्क डक और पेसिलेंशियल प्रिजन जो है ये भी आपका पी साउंड को बार बार प्रोनाउंस कर रहा है, टू टाइम्स इसने प्रोनाउंस किया, इसी वजह से इसमें एलिट्रेशन जो फिगर ऑफ स्पीच है वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो फिगर ऑफ स्पीच हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है आपका एसोनेंस। तो एसोनेंस के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे उसके बारे में देखिए चर्चा कर लेते हैं। एसोनेंस, एसोनेंस के अंतर्गत होता क्या है कि इसमें भी साउंड जो है उसको आप हमेशा आइडेंटिफाई करोगे, लेकिन यहाँ पर जो साउंड होगी वो कौन सी साउंड होगी, तो वो है वोवल साउंड। वोवल साउंड को देखोगे एक सीरीज़ के अंदर, जो शब्दों के अंदर, वर्ड के अंदर या किसी फ्रेज के अंदर हो सकता है। और समटाइम्स कभी कभी it is called vowel harmony और वोकलिक राइम भी इसको कह सकते हैं। इसको वोवल हार्मोनी या वोकल राइम के नाम से भी आप जान सकते हैं। और नेक्स्ट वन आपका है एसोनेंस। एसोनेंस क्या है, इज़ कॉमन है, ये बहुत सामान्य सी बात है कि इसको कहाँ यूज़ करते हैं। एसोनेंस इज़ कॉमन है, ये कहाँ पर है, इन सॉन्ग्स, सॉन्ग्स के अंदर ये कॉमन चीज़ है और लिरिक जो है उसके अंतर्गत भी इसको यूज़ किया जाता है। आगे लिखा एसोनेंट जो वोवल साउंड है, जो एसोनेंस वोवल साउंड है वो कैन अकर, अकर होता है उत्पन्न होना, एनीवेयर किसी भी जगह पर हो सकता है। कहाँ पर, एक सेंटेंस के अंदर ही, बिगिनिंग में हो सकता है, एंड में हो सकता है, ऑन स्ट्रेस और अनस्ट्रेस जो सिलेबल्स है वहाँ पर ये अकर हो सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि ये middle, beginning, end, stress, unstress जो सिलेबल्स है एनीवेयर जहाँ पे भी ये कैन अकर हो सकता है और ये आपका हैपन हो सकता है, ये आपको कहीं पे भी फाइंड आउट हो सकता है। नेक्स्ट वन आपका एग्जाम्पल जो है वो है एसोनेंस अकर। इसकी डेफिनेशन का ही कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो हम पढ़ रहे हैं। और अगली जो है वो ये है कि एसोनेंस जो है वो क्या कर सकता है, कैन अकर उत्पन्न उत्पन्न हो सकता है when sound not letters repeat. कहीं आवश्यक नहीं कि लेटर्स को रिपीट होना, ये साउंड बेस पे ही काम कर सकता है। साउंड का रिपीट होना ही एसोनेंस कहलाया जा सकता है। एसोनेंस का पार्ट जो ये हो सकता है।
अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स की हम चर्चाएँ करेंगे। तो आप देखिए on a proud round cloud proud round cloud इसमें ओ की साउंड आ रही है। प्राउड ओ जो है प्रो प्राउड राउंड क्लाउड जो है आ की जो साउंड आ रही है प्राउड राउंड क्लाउड यहाँ पर हो रहा है। तो अगला और देखें इसमें कहाँ पर है तो वाइट हाई और नाइट इसमें ई की साउंड आ रही है वाइट हाई और नाइट ई नेक्स्ट वन लेते हैं मैन सेल मैन ए की साउंड आ रही है सेल में भी एक ही साउंड है वेडिंग बेल्स मैन सेल या तीन वर्ड है, एक तो मैन एक सेल और अगला है बेल्स इनके अंतर्गत आप एक ही साउंड आ रही है, यहाँ पर आपको वोवल साउंड मिल रही है, इसी वजह से इसमें एसोनेंस का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट वन है आपका रीडर और लीडर रीडर में ई की साउंड आ रही है और इसमें भी रीडर और लीडर जो है, इसमें ई की साउंड है, इसी वजह से ये आपका एसोनेंस का पार्ट होगा। नेक्स्ट वन है हमारा एग्जाम्पल जो है वो कुछ इस प्रकार से है, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं कि वाटरफॉल्स वाटर और आ की साउंड है waterfalls across the autumn rocks O की साउंड आ रही है water falls autumn rocks O की साउंड आ रही है, जो कि वोवल साउंड है। इस वोवल साउंड की वजह से इसमें भी एसोनेंस का ही एग्जाम्पल होगा। तो इसको सबसे बेस्ट वे यही है पहचान करने का कि यदि आप इसके अंदर जो साउंड है उसके अकॉर्डिंग आप इसको देखना पड़ेगा, साउंड बेसिस पे आप इसको डिनोट आइडेंटिफाई जो है कर पाओगे। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट फिगर ऑफ स्पीच की तरफ। तो तीसरा हमारा जो है वो है सिमिली। सिमिली में क्या है उसको अपन अच्छे से डिटेल में देखते हैं। देखिए चलिए सिमिली को स्टार्ट करते हैं। सिमिली, तो सिमिली में क्या होगा, सिमिली के अंदर एक डायरेक्ट कंपैरिजन है बिटवीन के मध्य टू डिफरेंट थिंग, दो अलग अलग चीज़ें। यहाँ सबसे पहले की पॉइंट यही है कि यहाँ डायरेक्ट कंपैरिजन किया जाता है दो डिफरेंट अलग अलग चीज़ों के बीच में। क्यों करते हैं? जोर देने के लिए, एम्फेसाइज करने के लिए वन सिमिलर पॉइंट, कि उनमें कोई एक सिमिलर पॉइंट होता है बाय यूजिंग वर्ड, जिनमें कुछ शब्दों का यूज़ करते हैं और एक सिमिलरिटी जो है, समानता जो है दो डिफरेंट थिंग की, हम उसको डायरेक्ट कंपेयर करते हैं, उसकी कंपैरिजन जो है हमारे द्वारा इसमें की जाती है। तो वो कौन कौन से की वर्ड है जिनको हम यूज़ लेते हैं, इसको अपन कंपेयर करते हैं, इनका कंपैरिजन इनके द्वारा किया जाता है। तो उनमें पहला वर्ड है लाइक, अगला वर्ड है एज, थर्ड वर्ड है सो। इनको यूज़ कर कर अपन कंपेयर करते हैं कि इनको टू डिफरेंट थिंग्स, दो अलग अलग चीज़ों को हम इनके द्वारा कंपेयर जो है करते हैं। नेक्स्ट वन, इसकी कुछ विशेषता, इसके डेफिनेशन का जो पार्ट है इसमें यह कहा गया है कि द ऑब्जेक्ट, जो चीज़ें ब्रोट लाई जाती है फॉर कंपैरिजन, जिन चीज़ों को कंपेयर किया जाता है वो शुड भी होनी चाहिए ऑफ डिफरेंट स्पीसीज, अलग अलग जाति की, अलग अलग प्रकार की। ऐसा नहीं कि दो एक ही प्रकार की चीज़ों को आप कंपेयर कर रहे हो, राम इज़ लाइक मी, तो ये आपका सिमिली नहीं होगा, क्योंकि यहाँ हमने राम और मेरे को कंपेयर किया तो दोनों ही ह्यूमन बीइंग है, दोनों ही पर्सन है, तो इसको इस प्रकार कंपेयर नहीं किया जा सकता। इसमें एक ही बात ध्यान रखनी है कि जो दोनों चीज़ें हैं वो तो डिफरेंट थिंग्स होनी चाहिए, एक ही चीज़ नहीं हो सकती, ठीक है। ये इसका आपका की नोट रहेगा। अब इसके एग्जाम्पल्स को अपन देख लेते हैं कि सिमिली का एग्जाम्पल्स क्या है। तो सिमिली के एग्जाम्पल के ऊपर जब अपन चलते हैं तो सिमिली का पहला एग्जाम्पल है आपका his skin.
उसकी स्किन, उसकी स्किन को कंपेयर किया है। His skin was as cold as ice, उसकी स्किन कितनी कोल्ड थी तो आइस के इक्वल, आई के पैरेलल, आई के इक्विलिब्रियम जो है बराबर समकक्ष समतुल्य जो है उसको कोल्ड बताया गया है। तो स्किन और आइस को कंपेयर किया गया एज और एज के द्वारा। नेक्स्ट वन लिखा गया है कि she looked as gentle as a lamb, तो सी उसकी कंपेयर किया गया लैम्ब से, किसी लेडी की किसी सी के बारे में कंपेयर किया उसको लैम्ब से, उसकी जेंटलनेस जो है लैम्ब के इक्वल बताई गई है। और नेक्स्ट वन लिखा इसने कि माई लव, उसने लव को कंपेयर किया है एक रेड रोज़ के बराबर। और इसमें वर्ड यदि देखें तो कैसे अपन पता लगाओ तो इसमें एज एज आ रहा है, इसमें एज एज आ रहा है, इसमें लाइक आ रहा है, तो इन वर्ड्स के द्वारा आप कंपेयर कर सकते हो। और दूसरी बात यह कि आप इसमें देख सकते हो एक तो लव को बात की, एक रोज़ की बात की, लव और रोज़ दोनों डिफरेंट स्पेसीज की थिंग्स है, ऑब्जेक्ट्स हैं। अब यहाँ सी और लैम्ब की बात हुई तो दोनों डिफरेंट थिंग है, यहाँ स्किन और आइस की बात हुई तो डिफरेंट थिंग्स हैं। तो इनको इस प्रकार से जो है आप कंपेयर जो है कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है आपका सी स्माइल्स, वो मुस्कुराती है, उसकी मुस्कुराहट की बात की है, वो कैसे मुस्कुराती है, किसके समान, तो सूर्य के समान। तो इसको लाइक वर्ड जो है उसके द्वारा कंपेयर किया गया है, और जब लाइक वर्ड को यूज लिया तो इसमें सिमिली का ये एग्जाम्पल है। नेक्स्ट वन लिखा गया कि सी सैट, वो बैठा, as still as a mouse, he की बात की और माउस से कंपेयर किया, वो शांत बैठा, कितना शांत, उतना शांत जितना एक माउस जो होता है, उसी प्रकार से उसकी क्वाइटनेस स्टिलनेस की बात यहाँ पर की गई है। और उसका हार्ट, अब उसकी उसके हार्ट को कंपेयर किया ड्रम से, उसका हार्ट क्या कर रहा है, थम्पिंग कर रहा है, किसके समान, लाइक ए ड्रम, एक ड्रम के समान थम्पिंग कर रहा है। उसके हार्ट को ड्रम की थम्पिंग के इक्वल कंपेयर किया गया है। इसमें आपके सिमिली का ही एग्जाम्पल है। नेक्स्ट वन को हमने लिया एज और एज से, एज प्राउड एज पिकॉक। अब किसी के प्राउड को, पिकॉक का जो प्राउड होता है उससे कंपेयर किया गया है। तो किसी भी समथिंग समवन जो है उसको, उसके जो प्राउडनेस है, उसका जो ईगो है, उसको आपने पिकॉक का जो प्राउड है उससे कंपेयर किया गया है। नेक्स्ट वन लिखा है कि कोई चीज़ है एज गुड, उतनी अच्छी है जितनी अच्छा कि सोना, गोल्ड से कंपेयर किया गया, तो किसी अदर थिंग को गोल्ड से कंपेयर किया गया है, उसकी गुडनेस, उसकी अच्छाई को जो है गोल्ड से कंपेयर किया गया है। नेक्स्ट वन हमारा एग्जाम्पल है एज स्विफ्ट, उतना ही तेज़ जितना एन एरो, एरो होता है एक बाण जो होता है आपका, ठीक है, एरो, एरो के इक्वल, एरो के बराबर उसकी स्विफ्ट होता है तेज़, कि वो उतना ही तेज़ है, उतना ही अलर्ट है, उतना ही एक्टिव है, उतना ही क्विक है जितना कि एक एरो क्विक होता है। एक जिस प्रकार से एरो स्विफ्ट करता है, स्विफ्टनेस जो उसमें होती है वो एरो के इक्वल उसको माना है इसने, इसी वजह से इसमें जो है आपका एलिट्रेशन होगा, सॉरी आपका ये होगा सिमिली।
नेक्स्ट वन आपका जो है वो है द ग्लो ऑफ, ग्लो होती है रोशनी, चमक, किसकी, बल्ब की रोशनी, उसको कंपेयर किया एज ब्राइट एज सनशाइन, उसको सनशाइन से, सनशाइन से बल्ब को कंपेयर किया गया है। बल्ब की जो ग्लो है, बल्ब की जो रोशनी, ग्लो, चमक, साइन जो है, उसको ब्राइटनेस बताई, उसको ब्राइट बताया है सनशाइन के इक्वल। नेक्स्ट वन लिखा गया है डेफोडिल्स से लिया गया है और इसमें कहा गया है कि पोइट कह रहा है आई वंडर्ड, मैं घूमा, मैं घूम रहा था, मैंने राउंड लिया, मैं वॉक्ड, मैं चला, लोनली, उतना लोनली, कितना लोनली, एज कंपेयर करने के लिए एक क्लाउड, उसको एक क्लाउड के समान लोनली वंडर्ड करने के बारे में कहा गया है। तो ये भी एक आपका सिमिली का ही एग्जाम्पल है। अब चलते हैं आगे। नेक्स्ट वन हमारा जो फिगर ऑफ स्पीच है उसका नाम है मेटाफर। अब मेटाफर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, मेटाफर के अंदर क्या बताया जाता है, तो ये देखते हैं। मेटाफर, मेटाफर के कुछ निक नेम है कि ये इसको इनडायरेक्ट सिमिली बोलते हैं। इसका कुछ दूसरे नाम है कि वो एक इनडायरेक्ट है, इम्प्लाइड भी है, हिडन भी है और इम्प्लिसिट। इम्प्लिसिट होता है स्पष्ट, अनक्लियर या वेग कह सकते हो, कंपैरिजन है। ये क्या है, एक इनडायरेक्ट, अप्रत्यक्ष, इम्प्लाइड थोपा हो गया, हिडन छिपा हुआ, इम्प्लिसिट अशुद्ध या अपरिशिष्ट जो एकदम से स्पष्ट नहीं है, स्पष्ट कंपैरिजन है बिटवीन के बीच में two different things without the express use of like and as. यहाँ लाइक और एज को काम में नहीं लेकर लिया गया है, without the express use of like and as, मतलब इसमें लाइक और एज को काम में ना लेकर के सीधा उसको किसी दो चीज़ों को कंपेयर किया गया है। यहाँ दो चीज़ों के कंपैरिजन इसमें भी है, हमने सिमिली में भी पढ़ी, लेकिन सिमिली में एज और लाइक एंड सो वर्ड्स जो है उनके थ्रू जो है इनको आप यूज़ करते हुए बनाते हैं, जबकि मेटाफर में ऐसा नहीं है। मेटाफर में दो डिफरेंट चीज़ों को आप कंपेयर करते हैं, लेकिन वो इनडायरेक्ट होता है, वो इम्प्लाइड होता है, वो हिडन भी होता है, वो इम्प्लिसिट कंपैरिजन होता है, जहाँ लाइक और एज एंड सो का यूज़ नहीं किया जाता है। नेक्स्ट वन, इसका जो अगला नाम रखा गया है, इसका जो, इसका जो पेन नेम है वो ये है कि it is also called implied simile, इसको इम्प्लाइड सिमिली भी कहते हैं। और नेक्स्ट लिखा है metaphor is a Greek word which mean, जिसका मीन होता है टू कैरी अक्रॉस, ठीक है, कैरी अक्रॉस, उस बात को वहाँ तक ले जाना, uh, उसको इम्प्लिसिट करना, उसको इम्प्लाइड करना, इसको एक जो है इनडायरेक्ट वे में उस बात को कहना, ठीक है, ये मेटाफर का आपका एग्जाम्पल माना गया है। अब एग्जाम्पल की बात हम करेंगे कि इसमें और क्या होता है। तो मेटाफर के कुछ कंपोनेंट की बात हमने की है। कंपोनेंट, मेटाफर के कुछ कंपोनेंट, कंपोनेंट होते हैं घटक। तो मेटाफर के दो घटक होते हैं। पहला घटक है टेनर। टेनर क्या होता है? कंपेयरिंग एलिमेंट, जिस एलिमेंट को कंपेयर किया जा रहा है उसको टेनर कहते हैं। और एक दूसरा इसका कंपोनेंट होता है व्हीकल। तो व्हीकल क्या होता है? कंपेयर्ड, जो तुलना की गई है, जिससे तुलना की जा रही है वो तो टेनर है, और जिसको तुलना की गई है वो आपका व्हीकल है।
अब इसके एग्जाम्पल की बात करेंगे तो इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या है, एग्जाम्पल देखते हैं। ऑल द वर्ल्ड, पूरी दुनिया, दुनिया को क्या बताया, इज है ए स्टेज, दुनिया को क्या बता दिया, वर्ल्ड और स्टेज, वर्ल्ड को स्टेज बता दिया, विदाउट यूजिंग लाइक और as and so, without using, ठीक है। ऑल द वर्ल्ड, पूरी दुनिया, इज ए स्टेज, पूरी दुनिया क्या स्टेज है। एंड ऑल द मैन, सब और सभी लोगों को उसने बता दिया है, मैन को और वुमन को, मेरली होता ओनली केवल क्या प्लेयर, और लोगों को मैन और वुमन को क्या बता दिया, प्लेयर बता दिया, इसी स्टेज के प्लेयर बता दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वर्ल्ड को स्टेज बताया है, एक मंच बता दिया गया है, और मैन और वुमन को केवल उनके उस मंच के प्लेयर माने हैं। तो मतलब उसने कंपेयर तो किया ही किया, लेकिन लाइक और एज को यूज़ किए बिना इनडायरेक्ट या इम्प्लिसिट या हिडन या इम्प्लाइड जो कंपैरिजन है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ये चीज़ें नहीं मिलेगी कि आप लाइक और एज का यूज़ कर रहे हो, ये चीज़ें आपको यहाँ नहीं मिलने वाली है। अगला आपका एग्जाम्पल है ऑल रिलीजन, सभी धर्मों को, सभी कलाओं को, सभी विज्ञान को क्या कहा गया, ब्रांच बता दिया, किसका, ऑफ द सेम ट्री, एक ही ट्री की समान, एक ही पेड़ की शाखाएं बताया गया है, एक ही पेड़ की शाखाएं हैं। अब वो कह रहा है लाइफ जीवन है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में कह रहा है जीवन को बता दिया क्या, ए वॉकिंग शेडो और ए पुअर प्लेयर, जीवन को एक पुअर प्लेयर के रूप में और एक वॉकिंग शेडो जो है उसके रूप में बताया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल जो इसने लिया है, इसने माइंड को एक ओशन बता दिया है। माइंड को किससे कंपेयर किया, ओशन, और without using like and as and so, ठीक है। नेक्स्ट इसने सिटी को क्या बता दिया था, city is a jungle, city को इसने जंगल से कंपेयर कर दिया, सिटी को इसने जंगल के इक्वल जो है पैरेलल बता दिया है। अब अगला एग्जाम्पल जो इसने लिया है वो इसने कहा है कि love is a journey, love को क्या बता दिया, जर्नी कह दिया है। और अब इसने लाफ्टर, हंसी को क्या बता दिया, बेस्ट मेडिसिन, हंसी जो है सबसे अच्छी मेडिसिन है, औषधि है, ठीक है, ये इसने बता दिया गया है। अब वो टाइम को मनी कह रहा है, अब time is money, time is money, अब time is like a money नहीं, टाइम इज मनी, इसने without using like as and so को यूज़ करते हुए इसने टाइम को मनी से कंपेयर किया। ये इनडायरेक्ट, इम्प्लिसिट और इम्प्लाइड और हिडन कंपैरिजन है। चीज़ें दोनों ही डिफरेंट है, एक टाइम है दूसरा मनी है, लेकिन उसने वो इसने एकदम से कंपेयर कर रहा है, वो इम्प्लिसिट हिडन इनडायरेक्ट वे में उसको कंपेयर किए जा रहा है। और नेक्स्ट इसने लिया एज, एज को इसने कहा है एक अवस्था बता दिया है, किसकी, माइंड की। एज क्या है, एक मानसिक अवस्था है, एक मानसिक दशा है, ये इसने कहा है। नेक्स्ट जो हमारा फिगर ऑफ स्पीच है वो हमारा है पर्सोनिफिकेशन, इसको हिंदी में बोलते हैं मानवीकरण। तो इसमें आ, सबसे पहले डेफिनेशन की बात करते हैं, डेफिनेशन में क्या चीज़ें रहेगी तो वो पढ़ते हैं। डेफिनेशन में यहाँ पर है कि इनएनिमेट ऑब्जेक्ट जो है, जो नॉन लिविंग थिंग है, इनएनिमेट निर्जीव चीज़ें, और जो एब्स्ट्रैक्ट आइडिया और क्वालिटी कुछ गुण आर स्पोकन, इनको माना जाता है, स्पोकन को बोला जाता है, जैसे कि दे आर ह्यूमन बींग, इनको मानवीय या ह्यूमन बींग, मनुष्य, मनुष्य जो पर्सन जो है उनकी तरह उनको स्पोकन किया जाता है, बोला जाता है। किन किन को, तो आप वापस देख सकते हैं कि यहाँ पर दो से तीन चीज़ें यहाँ इसने बताई है। एक इनएनिमेट ऑब्जेक्ट है, एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है और क्वालिटीज़ जो है इनको स्पोकन करते हैं एज if, यानी जैसे कि एज if कह दो या कह दो इवन if, जैसे कि दे आर ह्यूमन बीइंग, जैसे कि वे ह्यूमन बीइंग है, इस हिसाब से उनको ट्रीट करते हैं, इस हिसाब से इसको स्पोकन किया जाता है। नेक्स्ट वन, इसके बारे में कुछ चीज़ें और है, वो है कि पर्सोनिफिकेशन इज ऑल्सो नाउन, इसको जाना जाता है एज के रूप में, किस रूप में, प्रोस्पोइया, प्रोस्पोइया के रूप में भी इसको जाना जाता है। किसी निर्जीव वस्तु को, निर्जीव को सजीव की उपमा देना, उसको मानवीय गुण के से जो ह्यूमन क्वालिटी है उसे एट्रीब्यूट करना, ये इसका काम माना गया है। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल में क्या कहा गया है। इसमें कहा गया dear God the very house, मकान को बताया, सेम मकान लग रहा कैसा, ए स्लिप, कि मकान एकदम से सो चुका है, मकान शांत है। अब मकान का सो जाना, मकान शांत मकान को क्वाइट जो हाउस है उसको ए स्लिप के रूप में इसने बताया है। अगला एग्जाम्पल बात की इसने ब्रिज की। अब ब्रिज ने क्या किया, किस किया, किसको, हर चिक, उसके चिक को छुआ। ब्रिज ने, हवा ने, अब हवा के द्वारा किस करना, चूमना, और वो भी चिक हो, तो वो एक ब्रिज को पर्सोनिफाई किया गया है यहाँ पर। ब्रिज जो है उसको पर्सोनिफाई किया गया है। और पहले एग्जाम्पल में इसने हाउस को पर्सोनिफाई किया था, हाउस को बताया ए स्लिप है। अब ब्रिज को कह रहा है, ब्रिज किस कर रहा है, हर चिक को। अब कह रहा है डेथ को पर्सोनिफाई किया। डेथ क्या करती है, अपने एक ठंडे हाथों को रखती है ऑन किंग, राजा के ऊपर। अब डेथ के जो हाथ है उसको उसने पर्सोनिफाई किया कि डेथ के डेथ जो है उसके जो हैंड्स है, आइसी हैंड, डरावने, ठीक है, वो जो हैंड्स है वो ले रखती है ऑन किंग। यहाँ पर इस हिसाब से इसने डेथ को पर्सोनिफाई किया है। अगला एग्जाम्पल जो है वो है ब्लैंकेट, कंबल जो है वो क्लेम्बर, क्लेम्बर, कंबल ब्लैंकेट क्या करती है, रेप्ड इट्स आर्म्स। अब ब्लैंकेट के जो आर्म्स है, ब्लैंकेट जो कंबल जो है उसके आर्म्स, उनके हाथों हाथ क्या है, अराउंड मी, वे मेरे चारों ओर है। वो मेरे, उसने कंबल के हाथों ने मेरे को घेर रखा है, कंबल ने अपने हाथों को मेरे ऊपर ऊपर लपेट रखा है। तो कंबल के हाथ, यहाँ ब्लैंकेट जो है वो पर्सोनिफाई की गई है यहाँ पर। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, वो हमारा क्या है, किस प्रकार से, उसको भी देख लेते हैं। यहाँ मैन गोट एंग्री, आदमी ने, आदमी को गुस्सा आया, बट लेकिन पेशेंस, ठीक है यहाँ तक तो, लेकिन पेशेंस ने क्या किया, स्टॉप्ड हिज लेग, लेकिन पेशेंस के जो पैर है उसने, पेशेंस ने उसके पैरों को रोक लिया। आदमी को गुस्सा आया लेकिन पेशेंस, संयम ने उसके पैरों को रोक लिया। तो यहाँ पेशेंस को पर्सोनिफाई किया गया है। नेक्स्ट वन जो हमारा एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है, उसमें क्या कहा गया है, ओशन हीव्ड एसआई, ओशन ने क्या किया, हीव्ड एसआई, समुद्र ने राहत की सांस ली, ओशन ने साही राहत महसूस की। Nature might stand up, nature का स्टैंड अप, नेचर प्रकृति का खड़े होना, नेचर को पर्सोनिफाई किया गया, ओशन को पर्सोनिफाई किया गया, यहाँ पेशेंस को पर्सोनी, पर्सोनी, पर्सोनिफाई किया गया है। नेचर माइट स्टैंड अप और से टू ऑल, और सबसे कहेगी the world this man, this was a man, कि इसका कोई रेस्पॉन्सिबल है तो मैन है। नेचर स्टैंड अप होगी और कहेगी ऑल द वर्ल्ड, पूरी दुनिया से दिस वाज ए मैन, कि वो आदमी था जिसने इसको पॉल्यूट किया था। तो आज की इस क्लास में इतना ही, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें प्लीज़, इस क्लास को लाइक शेयर का तो करें अपने दोस्तों के साथ। और अगले वीडियो के अंदर जो फिगर ऑफ स्पीच बचे हुए हैं, जैसे ओनामेटोपोइया है, एलिट जो हाइपरबोली है और जितने भी जो हमारे बचे हुए उसको नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत हम आपके बीच लाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी। थैंक यू. आज की क्लास में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।